ब्रमलिन जोतिर पीठा दिश्वर स्वामी माध्वा अश्रमजी महाराज की पुर्णे स्पनिती में उनके मूल गाउं बैंजी में चल रहे श्रीमत भागवश शिमापुरान शत्र चंडी यग्य में आज सूबे के मुखे मंत्री तिर्वेंदर सिंग रावात ने शिर्कत की इस अफसर पर उन्होंने ब्रमलिन चंकरा चारी स्वामी माध्वा अश्रमजी महाराज की मूर्ती वह परवती लोक संग्राले का भी अनावरन किया श्रीत तुंगनात महा यग्य समीती द्वारा अगस्त मुनी की पास इस्थित बैंजी गाउ में ब्रमलिन जोतित पीट शंकरा चारे माध्वा अश्रमजी महाराज की इसकृती में विगत साज्जून से श्रीमत भागवा शिमापुरान शत्चंडी यग्य का आयोजिन किय जा रहा है गिरामीनों द्वारा ब्रमलिन पूजे महाराजी की मूर्ती गाउ में स्थाफित की गई साथी पहाड की धरोरों को संजोई रखने हेतू परवती लोक संग्राले की स्थापना की गई आज महायग्य की पांचवे दिन प्रदेश की मुख्य मंत्री तिर्वेंदर सिंग रावत सुबा धरादून से हेलिकॉप्टर से अगस्त मुनी क्रीडा मैदान पहुँचे जहां से वे साड़े दस बजे ब्यैंजी गाउ पहुँचे जहां उन्होंने ब्रमलिन चंक्राच प्रदेश के विकास के लिए एक बार प्रदेश की सरकार को राजनितिक अईस्थिर्था से भी उभारा उन्होंने परवतिय लोक संग्धाले को एतिहासिख वा भवे बनाने का आश्वासन इस्थाने जनता को दिया इसके लिए उन्होंने परियाप्त जमीन उपलप कराने को कहा मुख्य मंत्री ने कहा कि केदानात में इस्थानी उत्पादों से निर्मित प्रसाद से आने वाले समय में इस्थानी लोगों की आर्थकी और मजबूत होगी मुख्य मंत्री के साथ सूबे के परियतर मंत्री सत्पाल महराज ने भी महायग्य में प्रतिभाग किया इस अफसर पर रुद्धु परियाग विधैक, भरत सिंग चौधरी, बद्रीनात के धार्ना समीती के उपाद्यक्ष, अशोग खत्री, कोटेश्वर के महंत, शिवानन गिरी महाराज, भाजपा जिलाद्यक्ष, विजे कपडवान, पूर्व विधैक, आशा नोट्यार, शिर जन्त प्रतिनिती इस अफसर पर उपस्तित रहे, रुद्धु परियाग से शुलमिक मंचे के लिए समवादाता, शौंबु प्रसाद की रिपोर्ट